So hello friends, welcome back to my channel. मैं हूँ रितेश और आप देख रहे हो MeTalks. फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में सीखने वाले हैं कि कैसे हम लोग अपने MI TV या फिर किसी भी एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी में हम लोग गूगल chrome browser को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं एंड हम कैसे ब्राउजिंग कर सकते हैं। तो उसके पहले सबसे पहले मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि जो कीबोर्ड एंड माउस आता है ब्लूटूथ सिस्टम का, वो आपको ख़रीद लेना है, वो बेहतर आपको ब्राउजिंग एक्सपीरियंस देगा। तो उसको ख़रीदने के लिए इसका एक लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसमें क्लिक करके भी आप अगर माउस या कीबोर्ड ख़रीदना चाहते हो तो वो ख़रीद सकते हो, या फिर आप सीधे MI का जो रिमोट है उसी से आप ब्राउज़ कर सकते हो। तो आज मैं यहाँ पे लाइव आपको करके दिखाने वाला हूँ कैसे हम लोग इसको इंस्टॉल करेंगे और इंस्टॉल करके हम ब्राउज़ करके भी दिखाएंगे। तो पूरा वीडियो में रहिए, थोड़ा सा भी मिस मत कीजिए या फिर स्किप भी मत कीजिए, ताकि आपको कोई भी परेशानी ना आए जब आप गूगल chrome browser को इंस्टॉल करते समय, ठीक है। तो अभी ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं अभी वीडियो शुरू करने वाला हूं। और अगर आप मेरा चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मेरा फ्यूचर वीडियो नोटिफिकेशन में मिलता रहे, क्योंकि मैं इस तरह का रेगुलर वीडियो बनाता रहता हूँ। सो फ्रेंड्स, चलिए अभी शुरू करते हैं आज का लाइव वीडियो और पूरा वीडियो को ध्यान से देखना। तो यहाँ पे फ्रेंड्स सबसे पहले आपको क्या कर लेना है, आपको क्या करना है, यहाँ में आपको एक एप्लीकेशन को ओपन करना, मतलब इंस्टॉल करना होगा MI store से, गूगल प्ले स्टोर से। उसमें उसका नाम है लॉन्चर के, ठीक है। तो आपको लॉन्चर लिख के सर्च कर लेना है और इसको इंस्टॉल कर लेना है। तो मेरा जैसे कि पहले से इंस्टॉल है, मैं इसको इंस्टॉल नहीं करूँगा। उसके बाद आपको यहाँ पे और एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, इसका नाम है डाउनलोड बाय AFTB। उसको डाउनलोडर को डाउनलोड करना है। उसके बाद आपको इसको ऐड कर लेना है, ठीक है। जब आप इसको ऐड कर लेंगे तो आपको इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे अलाउ मांगेगा तो आपको अलाउ दे देना है। और यहाँ पे आपको सर्च करना है browser.aftbnews.com लिख के सर्च करना है। उसके बाद आपके सामने एक इंस्टॉलेशन का एक नोटिफिकेशन आएगा, आपको यहाँ पे इंस्टॉल कर देना, ठीक है। इंस्टॉल करने के बाद कि आपको कुछ सेटिंग्स पूछा जाएगा, तो आपको इसको सिलेक्ट करके अलाउ कर देना है। अपना जो डाउनलोडर है इसको अलाउ कर देना है, तो आपका जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है वो फिर से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आपको दोबारा से इंस्टॉल में क्लिक कर देना है और जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है इसको इंस्टॉल कर देना है इंस्टॉल में क्लिक करके। जब आप इंस्टॉल में क्लिक करेंगे तो आपका जो एप्लीकेशन है वो टोटली इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे डन कर देना है। डन करने के बाद यहाँ पे भी आपको डन कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे पूरा इसको जो लिखा है आपने इसको हटाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है क्रोम लिखना है, ठीक है। गूगल क्रोम आप लिख के सर्च करेंगे या फिर सिर्फ गूगल लिख के सर्च कीजिएगा। गूगल लिख के सर्च करेंगे, उसके बाद आपके सामने एक पेज खोल के आ जाएगा। उस पेज में आपको ब्राउज़ करना है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको दिखाया तो स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो करना है। तो यहाँ पे गूगल जो होगा, देखिए www.google.com या फिर www.google.co.in में सर्च करके भी आप यहाँ पे लॉगिन हो सकते हो, ठीक है।
विजिट कर ले सकते हो। तो गूगल में जब आप विजिट करेंगे तो आपके सामने जो गूगल का पेज है वो ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पे सर्च करना है क्रोम मिरर, ठीक है, Chrome APK mirror. Chrome APK mirror लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने एक वेबसाइट खोल के आएगा। उस वेबसाइट में आपको विजिट कर लेना। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ फटाफट से। यहाँ पे गूगल क्रोम APK mirror लिख के सर्च करेंगे और आपको सर्च करने के बाद जो पहला एप्लीकेशन, पहला जो वेबसाइट आता है उसमें आपको ओपन कर लेना है। और यहाँ पे स्क्रॉल करते हुए नीचे जाएंगे तो यहाँ पे जो लेटेस्ट वर्जन होगा गूगल क्रोम का वो उसमें क्लिक कर देना है। और आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करते हुए जाएंगे तो यहाँ पे देखिए जो बंडल लिखा होगा उसको आपको डाउनलोड नहीं करना, उसके नीचे जो होगा APK file इसको आपको क्लिक कर देना है और आपको डाउनलोड APK में क्लिक कर देना है। तो आपका जो डाउनलोड प्रोसेस है डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। जो लेटेस्ट वर्जन है वो लेटेस्ट वर्जन को ही आपको यहाँ पे डाउनलोड करना है। तो लगभग यहाँ पे 100 MB से लगभग होगा, 120 MB, वो आपको यहाँ पे इंस्टॉल कर देना है। जब डाउनलोड करेंगे, इंस्टॉल कर देंगे तो आपको यहाँ पे इंस्टॉल में लिखा होगा, इंस्टॉल में क्लिक करेंगे तो आपका जो गूगल chrome browser है वो इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे डन कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे भी आपको डन कर देना है या फिर डायरेक्टली होम पेज में चला जाना है। जाने के बाद आपको लॉन्चर जो एप्लीकेशन को इसको ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्रोम जो ब्राउज़र है वो यहाँ पे आ जाएगा, आप इसको यहाँ पे ओपन कर लेंगे। उसके बाद एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू में क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको जब भी आप इसमें क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे आपका ईमेल आईडी अकाउंट दिखाएगा। आप यहाँ पे नो मोर में क्लिक करके आप देख सकते हो या फिर नो thanks में क्लिक कर देना है। उसके बाद जो आपका ब्राउज़र होगा इस तरह से आपका ब्राउज़र ओपन हो जाएगा और आप कुछ भी ब्राउज़ कर सकते हो। तो इसी तरह से हम लोग ब्राउज़र को ओपन कर सकते हैं, मतलब इंस्टॉल कर सकते हैं।